चोरी मामले पर मैनपुर पुलिस को शिकायत के 24 घंटे में बड़ी कामयाबी मिली है। मैनपुर के बेगलपाल में पड़ोसी ने ही पड़ोसी के घर हाथ साफ कर दिया था। घटना 30 जून से 1 जुलाई 2022 के बीच की है। आरोपी ने घटना को उस वक्त अंजाम दिया जब आवेदिका झरिया बहार अपने मायके और उसका पति काम पर बाहर गया था। जब मायके गई पत्नी घर वापस लौटी तो देखा संदूक का ताला टूटा हुआ है। चोरी के 9 महीने बाद उसने जब पड़ोसी हलधर की पत्नी को अपने चोरी के जेवर पहने देखा तो मैनपुर थाना में इसकी शिकायत दर्ज कराया। शिकायत के बाद मैनपुर पुलिस ने मामला दर्ज कर हलधर और उसके पत्नी से पूछताछ शुरू कर दिया। कड़ी पूछताछ के बाद पता चला पड़ोसी हलधर ने ही 66,000 के सोने और चांदी के जेवरात और नकदी 16,800 रुपए पर हाथ साफ किया था। मामले पर थाना प्रभारी शिवशंकर हुर्रा, एएसआई यदुराज ठाकुर, प्रधान आरक्षक चूड़ामणि देवता, भगवान नेताम, कोमल घृतलहरे, यादराम पटेल, मोतीलाल की मेहनत रंग लाई। आरोपी हलधर को महज 24 घंटे के भीतर ही चोरी की पुष्टि के बाद जेल भेज दिया गया।
सर आज क्या कार्रवाई हुआ है सर, क्या प्रकरण है?
वर्ष 2022 में एक महिला द्वारा के घर पे चोरी हुई थी, जिसके संबंध में आज पिछले 15 दिन पहले एक शिकायत प्राप्त हुआ था, जिसमें जांच कार्रवाई की गई, जिसमें प्रार्थिया के द्वारा जो जिस व्यक्ति के ऊपर शक किया गया था उसे उसके घर में जाकर ताला तोड़ा गया था और उसके घर से नकदी रकम 16,000 रुपये और सोने चांदी के जेवरात करीबन 1.5 लाख रुपए के 1.5 लाख कीमती बेशकीमती जेवरात चोरी करके ले गए थे, जिसे आज बरामद किया गया है।
आरोपी का नाम सर?
आरोपी का नाम हलधर मरकाम, उन्हीं गांव के रहने वाले हलधर मरकाम उनका नाम है और उनके पड़ोसी हैं।
Gariyaband से जयविलास शर्मा की रिपोर्ट। बस देखते रहिए CG vision TV.